हाँ तो नमस्कार प्यारे साथियों, dj sir classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है, अभिनंदन है। हम बात कर रहे थे भारतीय इतिहास की और भारतीय इतिहास के अंतर्गत क्लास में हमने खिलजी वंश को समाप्त कर लिया था और खिलजी वंश के बाद अब जो नया वंश देखने जा रहे हैं प्यारे दोस्त, खिलजी वंश समाप्त होने के पश्चात आज नए वंश की चर्चाएं करेंगे। तो अब चलने वाला है आपके तुगलक वंश। तुगलक वंश, तुगलक वंश और तुगलक वंश आपको पता है अर्थात यहाँ कहाँ से शुरू होता है प्यारे दोस्तों, यानी कि का अंत कर लिया था हमने। और खिलजी वंश का अंत कब किया था भाई? खिलजी वंश का अंत किया था हमने बारह सौ नब्बे में। कब कर लिया? सॉरी तेरह सौ नब्बे में। तेरह सौ नब्बे में खिलजी वंश का अंत हो जाता है। तेरह सौ बीस में, तेरह सौ तेरह सौ बीस में खिलजी वंश का अंत हो जाता है। और खिलजी वंश का अंत होने के पश्चात अब जो देखने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों, तुगलक वंश और तेरह सौ बीस से लगाकर चौदह सौ चौदह ईस्वी, ठीक है भाई, चौदह सौ चौदह ईस्वी तक ये वंश चलेगा। कौन सा भाई? तुगलक वंश। तुगलक वंश जो है काफ़ी लंबा है। दिल्ली सल्तनत का देखा जाए तो सबसे लंबा चलने वाला वंश कहलाता है, ये सबसे लंबा वंश चलता है दिल्ली सल्तनत में। और सबसे छोटा, सबसे अधिक समय तक चलने वाला वंश कौन सा है? तुगलक वंश, सबसे अधिक समय तक, ये ध्यान रख लेना। सबसे दिल्ली सल्तनत में, दिल्ली सल्तनत सल्तनत में सर्वाधिक समय तक समय तक शासन करने वाला शासन करने वाला वंश, ठीक है, लगभग कितने? चौरानवे वर्ष तक, चौरानवे वर्ष तक, 94 इयर्स तक इसने शासन किया था भाई। और दिल्ली सल्तनत में सबसे कम, दिल्ली सल्तनत में सल्तनत में सबसे कम सबसे कम समय तक समय तक शासन करने वाला शासन करने वाला वंश वंश कौन सा है? खिलजी वंश। कौन सा है भाई? खिलजी वंश, ठीक है। और यहाँ पर तुगलक वंश कौन सा है? यहाँ पर तुगलक वंश, तुगलक वंश सबसे अधिक समय तक जो शासन करने वाला है वो तो तुगलक वंश है दिल्ली सल्तनत के दौरान, और सबसे कम समय तक जो शासन करने वाला है वो कौन है प्यारे दोस्तों? तुगलक वंश, ये खिलजी वंश। सबसे कम समय तक शासन करने वाला कौन माना जाता है? तुगलक वंश। अब बात करें तो यहाँ पर किस प्रकार से इस वंश की स्थापना की जाती है, किसके द्वारा की जाती है, कहाँ की जाती है, किस प्रकार से की जाती है। देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं किसकी, गयासुद्दीन तुगलक की। इसका संस्थापक की बात करें, यहाँ पर संस्थापक की बात करें, इसका संस्थापक, संस्थापक किसको माना जाता है? गयासुद्दीन, गयासुद्दीन तुगलक को। तुगलक इसका संस्थापक माना जाता है, गयासुद्दीन तुगलक को इसका संस्थापक माना जाता है। ठीक है, याद रह जाएगा। ये गयासुद्दीन की बात करें तो आगे अब गयासुद्दीन के बारे में पढ़ते हैं प्यारे दोस्तों, के बारे में तो गयासुद्दीन तुगलक के बारे में पढ़ते हैं। गयासुद्दीन, गयासुद्दीन तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक और गयासुद्दीन तुगलक लगभग चार पाँच साल का रहता है, ज़्यादा नहीं रहता, पाँच वर्ष तक ये शासन करता है। तेरह सौ पच्चीस से लेकर कब से प्यारे दोस्तों, तेरह सौ बीस से तेरह सौ पच्चीस तक, तेरह सौ पच्चीस ईस्वी तक शासन करता है। लगभग पाँच साल तक ये शासन करता है। कौन भाई? गयासुद्दीन तुगलक। गयासुद्दीन तुगलक ये तुगलक वंश का संस्थापक माना जाता है। अभी हाल ही में बात की हमने, और इसी के द्वारा कहा जाता है कि ये बलबन का गुलाम हुआ करता था और धीरे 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 आगे बढ़ने के पश्चात कहा जाता है कि बाद वाले बाद वाले शासकों को हत्या करके ये खिलजी वंश में अपना स्थान बना लेता है। खिलजी वंश में स्थान बनाने के पश्चात अलाउद्दीन खिलजी के नज़दीकी आ जाती है और बाद में कहा जाता है कि ये खिलजी वंश का अंत करने के पश्चात, ठीक है, कौन से वंश की स्थापना करता है? तुगलक वंश की स्थापना करता है। और तुगलक वंश की स्थापना करने के पश्चात ये कौन सी उपाधि धारण करता है? तुगलक गाजी की उपाधि धारण करने का कार्य करता है। इसकी ये संस्थापक किसका माना जाता है? संस्थापक का संस्थापक था तुगलक वंश का। किसका? तुगलक, तुगलक वंश का संस्थापक माना जाता है। ठीक है, इसके बाद बात करें, इस उपाधि की बात करें प्यारे साथियों, उपाधि, उपाधि का अगर जिक्र करें तो उपाधि का जब जिक्र किया जाता है तो कहा जाता है ये तुगलक गाजी की उपाधि धारण करता है। किसकी? तुगलक, तुगलक, तुगलक गाजी की उपाधि धारण करता है। गाजी, तुगलक गाजी की उपाधि धारण करता है। कौन करता है भाई? ये गयासुद्दीन तुगलक, तुगलक गाजी की उपाधि धारण करता है, या इसी को गाजी मलिक भी कह सकते हैं आप। क्या कह सकते हैं भाई? गाजी मलिक, गाजी मलिक भी कह सकते हैं। क्या? गाजी मलिक की उपाधि धारण करता है या तुगलक गाजी की उपाधि धारण करने वाला शासक होता है। कौन भाई? गयासुद्दीन तुगलक।
अब बात करें प्यारे दोस्तों तो कहा जाता है कि इसके शासनकाल में कहा जाता है कि इसने मंगोलों से काफी विरोध किया और मंगोलों के से काफी विरोध करने के पश्चात 29 बार आक्रमण किया था। मंगोलों ने कहा जाता है मंगोलों ने इसके शासनकाल में या इसके समय पर 29 बार आक्रमण किया था और 29 बार कहा जाता है कि इसने उसका सामना किया। अंततः मंगोलों को ये पूर्णतया नेस्तनाबूत करके यहाँ से भगा देता है। भारत पर जब मंगोल आक्रमण करने आए थे तो इसी के टाइम पे कहा जाता है कि ये पूर्णतया उनको पराजित करके यहाँ से भगा देता है। कौन? मंगोलों को गयासुद्दीन तुगलक के द्वारा यहाँ से खदेड़ दिया जाता है। ठीक है, इसी के द्वारा कहा जाता है कि भूमि का टुकड़ा दान देना या भूमि का वेतन के रूप में सैनिकों को भूमि का टुकड़ा देना प्रारंभ कर दिया गया। क्या देना? भूमि का टुकड़ा देना प्रारंभ कर दिया गया। किसके द्वारा? गयासुद्दीन तुगलक के द्वारा। और चर्चाएं करें तो कहा जाता है प्यारे दोस्तों इसका जो शासनकाल था ये इस्यान शैली पद्धति से चलाया करता था, इस्यान शैली से या पद्धति से चलाया करता था कौन अपना शासनकाल को। तो यहाँ पर विशेष रूप से ध्यान दें तो इसकी इसकी चर्चाएं कर रहे हैं प्यारे साथियों। यहाँ पर ने मंगोलों का दमन किया, ने मंगोलों का दमन किया। मंगोलों ने मंगोलों ने इसके समय में, के शासनकाल में के शासनकाल में 29 बार आक्रमण किया था। 29 बार आक्रमण किया था, कितनी बार आक्रमण किया था भाई? 29 बार आक्रमण किया था और 29 बार ये पूरे तरह से मंगोलों को दबाने में सफल हो जाता है। इसने भूमि का टुकड़ा देना प्रारंभ कर दिया था। नेक्स्ट बात करें, इसने भूमि का टुकड़ा देना प्रारंभ किया था। ठीक है, अपने सैनिकों को भूमि का टुकड़ा दान देना या प्रारंभ किया था। इसके पश्चात बात करें प्यारे दोस्तों के दरबारी विद्वानों में कहा जाता है कि इसी के टाइम पे निजामुद्दीन औलिया हुआ करते थे। कौन हुआ करते थे? निजामुद्दीन औलिया चिश्ती संप्रदाय के संत माने जाते हैं। चिश्ती निजामुद्दीन औलिया जो कहा जाता है कि ये निजामुद्दीन औलिया के इसका पुत्र था जोना खां। जोना खां इसका पुत्र हुआ करता था। और ये जोना खां बड़ा ही बुद्धिमान व्यक्ति था। वैसे तो देखा जाए तो प्यारे दोस्तों बड़ा पढ़ा लिखा था, शिक्षित व्यक्ति था। और ये कहा जाता है कि के द्वारा, किसके द्वारा प्यारे दोस्तों, के द्वारा इसी के समय कहा जाता है कि अंत में जो अंतिम शासक हुआ था खिलजी वंश का, उसके द्वारा कहा जाता है कि इसको, किसको, निजामुद्दीन औलिया को दान के रूप में पाँच लाख रुपए दिए गए थे। कितने रुपए दिए थे? पाँच लाख रुपए दिए थे। इसके बाद में कहा जाता है कि ये जब शासक बनता है, जब शासक बनने के पश्चात गयासुद्दीन तुगलक उन पाँच लाख रुपए को किससे, निजामुद्दीन औलिया जो सूफी संत संप्रदाय के संत हुआ करते थे, मांग कर लेता है, लेकिन ये देने से मना कर देते हैं कि नहीं दूंगा, कर लेते रहे जमा, है ना। जब मना कर दिया तो कहा जाता है इसी दौरान इनके क्या हो जाती है, ऐसे हो जाती है, यानी कि मतलब इनके बनना बंद हो जाती है निजामुद्दीन औलिया और इनके। इनका बेटा था, इसका बेटा था, क्या नाम थे, जोना खां। जोना खां निजामुद्दीन औलिया को अपना गुरु बना लेता है, गुरु मानने लगता है और उसकी शरण में चला जाता है। जब इसको पता लगता है, किसको पता लगता है भाई इसको, तो ये काफ़ी समझाता है जोना खां को ये वो, लेकिन उसको समझ में नहीं आता, इसके पुत्र को समझ में नहीं आता। जब कहा जाता है प्यारे दोस्तों कि अंतिम अभियान अपने बंगाल अभियान पर गया हुआ था, उसी दौरान कहा जाता है इसको ये पता लगता है और बंगाल अभियान पर से ये जब बंगाल के दौरान ही निजामुद्दीन औलिया के पास ये पत्र लिखता है और पत्र में लिखता है कि कि मेरे आने तक, मेरे आने तक निजामुद्दीन औलिया को पत्र लिखता है ये कौन, गयासुद्दीन तुगलक। और गयासुद्दीन तुगलक मेरे दिल्ली पहुंचने तक आप दिल्ली को खाली कर देना, अर्थात दिल्ली को छोड़कर यहाँ से चला जाना। किससे कहते हैं ये गयासुद्दीन तुगलक, किससे कहता है भैया, ये कहता है निजामुद्दीन औलिया से। किससे किससे कहते हैं, निजामुद्दीन, निजामुद्दीन औलिया से, निजामुद्दीन औलिया से कहता है, ठीक है, निजामुद्दीन औलिया से कहता है। ये किसके गुरु बना लिए थे, ये गुरु बना लिए थे इसके पुत्र, इसका पुत्र कौन था, जोना खां। कौन था भाई, जोना खां, जोना खां। और यही जोना खां आगे चलकर मोहम्मद बिन तुगलक के नाम से क्या बनेगा, बादशाह बनेगा इसके पश्चात, ठीक है प्यारे दोस्तों। ये अपना गुरु बना लेता है, इनका मान रखने लग जाता है। अब कहा जाता है कि इसी के पास पत्र लिखता है कौन, इन्हीं के पास, इन्हीं के पास चिश्ती संप्रदाय के, कि दिल्ली, मेरे दिल्ली आने से पहले दिल्ली को खाली कर देना। ये बंगाल अभियान पर गया हुआ था। कौन भाई, आपका गयासुद्दीन तुगलक। बंगाल अभियान के दौरान इनके पास पत्र लिख देता है, ठीक है भाई कोई दिक्कत नहीं, खाली तो कर दूंगा, पहले दिल्ली तो पहुंच तू। तो ये वापस पत्र लिखकर कहते हैं, तो वो इसमें पत्र में वापस पत्र लिखते हैं निजामुद्दीन औलिया इसको पत्र लिखते हैं कि पहले दिल्ली तो पहुंच, हुजूर दिल्ली दूर है, यानी कि दिल्ली अभी दूर है, ऐसा लिखता है कौन, निजामुद्दीन औलिया। और इसके पास पत्र लिखकर भेज देता है वापस, ठीक है, कि तू दिल्ली आ तो सही, पहले दिल्ली तो पहुंच।
और कहा जाता है कि बंगाल विजय करके आता है और बंगाल विजय के उपलक्ष्य में इसके पुत्र जोना खां ने, ने प्यारे दोस्तों जोना खां ने और हुनूज दिल्ली दूर दूर अस्ति, तो ऐसा लिखकर भेजता है कौन? निजामुद्दीन औलिया इसके पास। जोना खां के द्वारा कहा जाता है कि इसके रास्ते में स्वागत के लिए एक महल बनाया जाता है, लकड़ियों का महल बनाया जाता है या लकड़ी का महल बनाया जाता है। कौन सा महल बनाया जाता है, कहाँ बनाया जाता है? तुगलकाबाद में या अफगानपुर में। कहाँ बनाया जाता है भाई? तुगलकाबाद में या अफगानपुर में। इसके द्वारा, इसके पुत्र जोना खां के द्वारा क्या बनाया जाता है? महल बनाया जाता है इसके स्वागत के लिए, इसके गयासुद्दीन तुगलक के स्वागत के लिए। जब गयासुद्दीन वहां से लौटता है तो इसका स्वागत करने के लिए जाता है। कहाँ जाता है? स्वागत किया जाता है। स्वागत करने के पश्चात ये वहां पर उस लकड़ी के महल में घुसता है। घुसने के पश्चात वहां पर सिंहासन पर विराजमान होता है। जैसे ही सिंहासन पर बैठता है तो वहां से सोते ही ऊपर से लकड़ियां गिरने लगती है और लकड़ियों के ढेर के नीचे दब के कहा जाता है कि इसकी उस जोना जोना खां के द्वारा बनाया गया महल था, उसी में दबकर इसकी मृत्यु हो जाती है किसी गयासुद्दीन तुगलक की। अर्थात इससे पंगा नहीं लेना था भाई कि इसके शराब के कारण, निजामुद्दीन औलिया के कारण, शराब के कारण ये दिल्ली भी नहीं पहुंच पाया कि दिल्ली हुनूज अभी दूर, दिल्ली दूर अस्ति, तो ये लिखकर भेजते हैं कि अभी दिल्ली दूर है, तो कहा जाता है कि दिल्ली भी नहीं पहुंच पाता रास्ते में, कहा जाता है तुगलकाबाद में, या फिर बात करें तुगलकापुर में, यहाँ पर ये महल में, लकड़ियों का महल में दबकर मृत्यु हो जाती है। इस महल का डिजाइनर की बात करें तो कहा जाता है कि इसका जो अहमद अय्याज, कौन इस महल का डिजाइनर कौन था भाई? अहमद अय्याज को माना जाता है, जिसने इस लकड़ी के महल का निर्माण किया था। अहमद अय्याज के द्वारा इस लकड़ी के महल का निर्माण किया गया था। तो चलिएगा, 1325 में इसकी मृत्यु हो जाती है किसकी, के बाद देखिएगा, चलिए बात करते हैं निजामुद्दीन औलिया की के बारे में लिख लेते हैं पहले। चिश्ती संत, चिश्ती संत निजामुद्दीन औलिया, निजामुद्दीन औलिया, निजामुद्दीन औलिया, निजामुद्दीन औलिया जोना खां के, जोना खां के गुरु थे। ठीक है, इसने गुरु बना लिया था इनको। और इसके पश्चात बात करें निजामुद्दीन औलिया ने गयासुद्दीन तुगलक ने, लिख दूं, गयासुद्दीन तुगलक ने निजामुद्दीन औलिया को, निजामुद्दीन निजामुद्दीन औलिया को बंगाल अभियान के दौरान, बंगाल अभियान के दौरान पत्र लिखा, पत्र पत्र लिखकर दिल्ली खाली करने को कहा, दिल्ली खाली करने को कहा, ठीक है। लेकिन ओलिया ने पुनः पत्र लिखा, ओलिया ने पुनः पत्र लिखा और कहा, लिखा और चिट्ठी से कहा, गयासुद्दीन तुगलक है ना, से कहा कि हुनूज हुनूज दिल्ली दूर अस्ति, ठीक है, हुनूज दिल्ली दूर अस्ति, अभी कि हुजूर अभी दिल्ली दूर है, ठीक है। इसका मतलब क्या है प्यारे दोस्तों? इसका मतलब है कि हुजूर हुजूर अभी दिल्ली दूर है, दिल्ली अभी दूर है। इसका मतलब क्या है? दिल्ली अभी दूर है, दूर है, ठीक है। इसका मतलब क्या है? ठीक है, दिल्ली अभी दूर है। कहा जाता है कि ये कौन? गयासुद्दीन तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक जीटी जब बंगाल अभियान से लौटा, जब बंगाल अभियान अभियान से लौटा, लौट रहा, लौटा तो इसके पुत्र जोना खां ने जीटी का स्वागत के लिए गयासुद्दीन तुगलक के स्वागत के लिए तुगलकाबाद में, या फिर बात कहें कहाँ पर प्यारे दोस्तों, निजामुद्दीन तुगलकाबाद में कौन से, कहाँ पर बंगाल अभियान से जब लौट रहा था तो ये कहा जाता है तुगलकाबाद में या तुगलकापुर में या अफगानपुर जिसे कहते हैं, वहाँ पर एक लकड़ियों का महल बनवाया स्वागत के लिए। तुगलकापुर में या अफगानपुर में, अफगानपुर में लकड़ी का महल बनवाया, लकड़ी का महल बनवाया। इसमें दबकर वहन महल बनवाया। इसी महल में दबकर, इसी इसी महल में दबकर गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु 1325 में हो जाती है, 1325 में हो गई, ठीक है, 1325 में हो गई भाई। किसकी? गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु हो जाती है, ठीक है। अब इसी महल में इस महल का डिजाइनर, इस महल का वास्तुकार, वास्तुकार यानी बनाने वाला कौन था? अहमद अयाज था। अहमद, अहमद अय्याज कौन था भाई? अहमद अय्याज है या अहमद अज्जाज भी इसका नाम मिलता है भाई। ये विशेष रूप से ध्यान रखना है आप। अहमद अय्याज इसका डिजाइनर था इस लकड़ी के महल का, ठीक है। इस महल का डिजाइनर या वास्तुकार कौन से महल का? लकड़ी के महल का, ठीक है। तो इसमें कहा जाता है कि इसकी मृत्यु हो जाती है, ये दिल्ली भी नहीं पहुंच पाता। और ऐसी मान्यता है भाई कि जोना खां और इसके दोनों की साजिश मानी जाती है कि ये जोना खां ने यानी कि इसके पुत्र ने के लिए साजिश की अपने गुरु के कहने पर, ऐसी कोई कुछ इतिहासकार मानते हैं। लेकिन कुछ इतिहासकार मानते हैं कि उसके श्राप के कारण, निजामुद्दीन औलिया के श्राप के कारण ये दिल्ली भी नहीं पहुंच पाया। कौन? गयासुद्दीन तुगलक, ठीक है प्यारे दोस्तों, रास्ते में इसकी मृत्यु हो जाती है, याद रखिएगा।
चलिए आगे चर्चाएं करते हैं गयासुद्दीन तुगलक के बारे में और कुछ मुख्य जो चीज़ें हैं, एक दो चीज़ें और देख लेते हैं। इसने नहर प्रणाली का प्रारंभ किया। किसका? गयासुद्दीन तुगलक ने किसका? नहर निर्माण करने का कार्य प्रारंभ किया, लेकिन सफल नहीं हो पाया। नहर निर्माण कार्य प्रारंभ किया था, लेकिन कोशिश की थी, अर्थात नहर निर्माण कराने का काम करना प्रारंभ किया था। और किसानों को कहा जाता है कि अच्छे अच्छे काम करने के लिए इसने बहुत प्रोत्साहित किया था। ठीक है, किसानों के लिए नहर निर्माण करवाया और भी कई सारे डाक व्यवस्था की, डाक विभाग की स्थापना की, कई सारी व्यवस्थाएं इसके द्वारा करवाई गई थी। तो नहर नहर निर्माण कार्य प्रारंभ करने की कोशिश की, प्रारंभ करने की कोशिश की, कोशिश की। ठीक है, बाद में जाके कौन, के बाद जो शासक बनता है प्यारे दोस्तों, कौन बन जाता है? अब बनेगा गयासुद्दीन तुगलक के पश्चात मोहम्मद बिन तुगलक। कौन बनता है? मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक शासक बनता है। ये तेरह सौ पच्चीस में शासक बनता है, अर्थात इसके पिता की मृत्यु के पश्चात यहाँ पर कौन शासक बन जाता है? तेरह सौ पच्चीस से लेकर तेरह सौ पच्चीस में शासक बन जाता है, तेरह सौ इक्यावन तक, तेरह सौ इक्यावन ईस्वी तक। तेरह सौ पच्चीस से लेकर तेरह सौ इक्यावन तक ये शासक रहता है। कहाँ का भाई? दिल्ली सल्तनत। ठीक है, दिल्ली सल्तनत का शासक मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक को एम बी टी लिखूंगा तो चल जाएगा काम शॉर्ट में। मोहम्मद बिन तुगलक चलेगा, चलेगा प्यारे साथियों। तो एम बी टी शॉर्ट में एम बी टी लिखूंगा तो काम चल जाएगा। ठीक है, एम बी टी लिखेंगे भाई इसको ना। मोहम्मद बिन तुगलक का भी लंबा चौड़ा नाम है। इसका मूल नाम, मूल नाम क्या था? जोना खां। इसका मूल नाम क्या था भाई? इसका वास्तविक नाम देखा जाए तो जोना खां था। इसका नाम क्या नाम था? जोना खां। जोना खां किसके नाम से शासक बनता है? ये मोहम्मद बिन तुगलक के नाम से शासक बनता है। कहाँ का? दिल्ली सल्तनत। इसका मूल नाम, मूल नाम, मूल नाम क्या था? जोना खां। ठीक है, इसके पिता कौन थे? इसके पिता थे गयासुद्दीन तुगलक।
कौन थे? इसके पिता गयासुद्दीन तुगलक थे। कहा जाता है कि ये दिल्ली सल्तनत का, किसका? दिल्ली सल्तनत का का सबसे अधिक सबसे अधिक पढ़ा लिखा बादशाह था। अधिक पढ़ा लिखा पढ़ा लिखा बादशाह था। ठीक है, सर्वाधिक पढ़ा लिखा बादशाह था। कौन था भाई? ये आपका मोहम्मद बिन तुगलक। अब क्या कंडीशन होती है इससे उपाधियों की बात करें तो इसके उपाधियां की बात करें, उपाधि की बात करें या इसको कहते हैं इसके उपनाम की बात करें, उपाधियां की बात करें, क्या क्या कहा जाता है। वैसे तो उसका मूल नाम तो जोना खां था, ये मोहम्मद बिन तुगलक के नाम से शासक बनता है, लेकिन ये जो करता था, पढ़ा लिखा तो इतना था, लेकिन इसे पागल बादशाह कहा जाता है, इसे रक्त पिपासु बादशाह कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई? रक्त पिपासु बादशाह कहा जाता है, पागल बादशाह कहा जाता है। ये सारे नाम इसी के देखने को मिलते हैं। और क्या क्या है, इसे राजमुद्री क्या कहा जाता है, राजमुद्री बादशाह भी कहा जाता है। और देखिएगा क्या कंडीशन होती है इसी के लिए, सन की बादशाह, पागल बादशाह, रक्त पिपासु बादशाह, और इसने उपाधि जो धारण की थी वो उलगू खां की उपाधि धारण की थी, ये जरूर ध्यान रखना। उलगू उलगू खां की उपाधि धारण की थी भाई इसने। के उपनाम की बात करें तो और क्या क्या नाम मिलते हैं, उलगू खां की उपाधि धारण की थी इसने, उलगू खां की उपाधि धारण की थी। इसे क्या कहा जाता है? पागल बादशाह कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पागल बादशाह कहा जाता है, पागल बादशाह कहा जाता है। रक्त रक्त पिपासु बादशाह कहा जाता है। राजमुद्री बादशाह कहा जाता है, राजमुद्री बादशाह कहा जाता है। ठीक है, ये सारे नाम किसके हैं? इसी के देखने को मिलते हैं। राजमुद्री बादशाह कहा जाता है, रक्त पिपासु कहा जाता है, ये सभी नाम किसके मिलते हैं प्यारे दोस्तों? ठीक है, और देखें इसको सन की बादशाह भी कहते हैं। क्या कहते हैं? सन की बादशाह भी कहते हैं। क्या कहते हैं? सन की बादशाह भी कहते हैं। ये सारे नाम, ये सारी उपाधियां, सारे उपनाम इसी के देखने को मिलते हैं। किसके? मोहम्मद बिन तुगलक के। ठीक है, सारे नाम मोहम्मद बिन तुगलक के देखने को मिलते हैं। मध्यकालीन सुल्तानों में देखिए ये सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा था। क्या? मध्यकालीन सुल्तानों में ये सर्वाधिक पढ़ा लिखा था, इंटेलिजेंट आदमी था भाई, छोटा मोटा आदमी नहीं था, बड़ा इंटेलिजेंट आदमी था। सर्वाधिक पढ़ने का शौक था, इसे पढ़ता लिखता था, खूब पढ़ा करता था। लेकिन इसके द्वारा योजना तो बहुत अच्छी अच्छी बनाई गई, लेकिन कहा जाता है कि ये जैसे ही योजना बनाता वैसे ही कुछ ना कुछ विघ्न डल जाता, और विघ्न डल जाने के बाद कहा जाता है कि जैसे ही कि।
कहावत है कि सिर मुंडा मुंडाते ही ओले पड़ना, सिर मुंडाते ही ओले पड़ना, ये कोई भी योजना बनाता और उसके बाद कुछ ना कुछ घटनाएं घटित हो जाती। ये वाली कंडीशन की इसके साथ हमेशा लागू रहती, कोई भी योजना बनाता, इसी कारण इसे पागल बादशाह कहा गया। क्या कहा जाता है? पागल बादशाह कहा जाता है। रक्त पिपासु, रक्त पिपासु बादशाह कहा जाता है कि जनता इसको दिल्ली में जब रहा करता था ये, तो जनता इसको धमकियों भरे, धमकियां भरे पत्र लिख लिख कर इसको भेजती, वहां पर सेंड करती और कहा जाता है सुबह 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 जल्दी उठ के ये रख, पेपर पढ़ता, पेपर पढ़ते ही वहां पर वो ऐसे खतर मिलते इसको, ऐसे पत्र मिलते कि तू निकलना बाहर, निकलना बाहर के देख लेंगे तेरे को। तो आधी बार तो ये बाहर ही नहीं निकलता, घर से बाहर ही नहीं निकलता था। इस कारण कहा जाता है कि ये रक्त पिपासु बादशाह, ठीक है, और सन की बादशाह, इसके मनचाहे जो करता था भाई, करता तो योजना तो अच्छी अच्छी बनाता था, लेकिन इसकी योजना सफल नहीं हो पाई। इस कारण ये सारे नाम उटपटांग नाम इसको दिए गए। तो बात करें प्यारे साथियों क्या क्या कंडीशन है इसके पश्चात देखिएगा क्या कंडीशन है। 1327 में इसने राजधानी परिवर्तित की। क्या? दिल्ली से दौलताबाद राजधानी परिवर्तित कर दी 1327 में। कहां पर भाई? दिल्ली से दौलताबाद या देवगिरी, देवगिरी करी गई दिल्ली से, दिल्ली से देव देवगिरी राजधानी परिवर्तित करती, देवगिरी महाराष्ट्र में पड़ता है। और कहा जाता है इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया, ये चाहता था कि यह दिल्ली के लोगों को क्या करना चाहता था, ये सजा देना चाहता था। सजा कैसे देने चाहते थे? अब आपको पता है कि ये भारत है, ये, ये आपका भारत है, ठीक है, ये भारत है। इस भारत की बात करें तो प्यारे दोस्तों इस तरीके से ये दिल्ली यहाँ पर, ये दिल्ली और ये देवगिरी यहाँ पर, ठीक है, देवगिरी यहाँ पर, यहाँ पर दिल्ली, ठीक है, और यहाँ पर क्या, देवगिरी। वैसे इसकी योजना तो अच्छी थी कि मैं यहाँ रहूंगा तो यहाँ से चारों ओर की जनता को कवर कर लूंगा, यहाँ रहकर इधर वाला भी बराबर लगभग आधा भाग भारत का ऊपर और आधा भाग नीचे। कहा जाता है कि मैं यहाँ से पूरे भारत को कवर करने में या सभी प्रकार की व्यवस्थाएं जुटाने में ढंग से काम करूंगा। लेकिन यहां से लगभग 700 किलोमीटर की दूरी, लगभग कितनी, 700 किलोमीटर की दूरी, और दिल्ली से दौलताबाद या देवगिरी, इसका नाम बदल के क्या कर रहा था इसने, दौलताबाद, दौलताबाद क्या कर रहा था, दौलताबाद कर दिया था। देवगिरी का नाम बदलकर दौलताबाद कर दिया था। राजधानी परिवर्तित की थी इसने, कब की थी, तेरह सौ सत्ताईस में। कब की थी भाई? तेरह सौ सत्ताईस में राजधानी परिवर्तन की थी, राजधानी राजधानी परिवर्तित की थी, राजधानी परिवर्तित, ठीक है, राजधानी परिवर्तित की थी, दिल्ली से देवगिरी की थी, ठीक है, याद रखना। अब दिल्ली में कहा जाता है कि इसको ये खत मिलते थे, ऐसे उटपटांग खत मिलते थे, तो कहा जाता है कि यहाँ की जनता इसकी एक नहीं सुनती थी, और एक नहीं सुनती थी तो कहा जाता है कि जनता को ये क्या करना चाहता था, जनता को दंड देना चाहता था, और जनता को दंड देना चाहता था तो इसने क्या किया, वैसे तो योजना इसकी अच्छी थी भाई, शासन संचालन करने की दृष्टि से देखा जाए कि मध्य भारत में रहूंगा तो बीच में रहूंगा, तो वैसे देखा जाए तो अच्छी योजना है, लेकिन प्यारे दोस्तों क्या करता है ये, इसको दिल्ली से दौलताबाद राजधानी बना देता है। बना देने के पश्चात जब दिल्ली को खाली करवाया जाता है तो वहां पर ढिंडोरा करवाया जाता है, बाद में किसी सैनिक को भेजा जाता है कि जात की देख क्या कोई बच तो नहीं गया दिल्ली में। तो बाद में एक तो लंगड़ा व्यक्ति है, एक अंधा व्यक्ति, एक तो लंगड़ा व्यक्ति, एक अंधा व्यक्ति और एक कुत्ता बिल्ली मिलते हैं। ये मिले थे दिल्ली में, पूरी दिल्ली को खाली करवा दिया जाता है। अगर राजधानी परिवर्तन करता है, दिल्ली के लोगों को सेट करने की क्या जरूरत थी, भाई राजधानी चेंज कर लेता। यहाँ से लोगों को यहाँ तक ले जाने के लिए उसको खर्चा भी करना पड़ा, कई सारी व्यवस्थाएं करनी पड़ी। सात सौ किलोमीटर चलने के लिए लोग समय समय क्या है, साधन संपन्न भी नहीं थी, गाड़ी बैल हुआ करते थे, उनके लिए चारा पानी की व्यवस्था, दुनिया भर की सबकी चीज़ें, कोई खाने पीने की व्यवस्था, सबकी व्यवस्थाएं की हुई, कितना का सारा खर्च आया होगा। यहाँ से लोगों को यहाँ ले गया और यहाँ ले जाने के पश्चात जब उनको लगा कि अब बस की नहीं रही, और कहा जाता है कि ये पुनः राजधानी को परिवर्तित कर लेता है। और कब तक प्यारे दोस्तों, सत्ताईस में बनाता है और पैंतीस में, कब, तेरह सौ पैंतीस में, कब तेरह सौ पैंतीस में ये पुनः कहाँ पर राजधानी स्थानांतरित कर देता है। पहले तो बनाया दिल्ली से देवगिरी, अब वापस पुनः कब यहां पर बनाया था तेरह सौ सत्ताईस में, और पुनः स्थानांतरित कर देता है कहां पर, दिल्ली वापस स्थानांतरित कर देता है देवगिरी यानी दौलताबाद से वापस कहाँ दिल्ली पर स्थानांतरित कर देता है। इस कारण से जनता परेशान हो गई, जनता परेशान हो गई थी और परेशान हो जाने के कारण कहा जाता है कि जनता को बहुत दुखी करके रख दिया था इसने, इस कारण ये जनता काफी इससे त्रस्त आ गई थी। ठीक है, याद रखना भाई। तो सबसे पहले राजधानी परिवर्तन, राजधानी परिवर्तित एमबीटी द्वारा, एमबीटी द्वारा, एमबीटी ने एमबीटी ने राजधानी परिवर्तित की कहाँ से? दिल्ली से, दिल्ली से देवगिरी, कहाँ की? देवगिरी, और देवगिरी कर दी गई, कर दी, ठीक है। देवगिरी का नाम बदलकर, देवगिरी का नाम बदलकर दौलताबाद कर दिया। दिल्ली का नाम बदलकर दौलताबाद, देवगिरी का नाम बदलकर दौलताबाद कर दिया। ठीक है, क्या कर दिया भाई? दौलताबाद कर दिया। ये कब करी थी राजधानी परिवर्तन? तेरह सौ सत्ताईस में। कब की थी भाई? तेरह सौ सत्ताईस में। लेकिन पुनः पुनः राजधानी परिवर्तित की, पुनः राजधानी उन्नीस सौ तेरह सौ पैंतीस में, तेरह सौ पैंतीस में देवगिरी से देवगिरी से दिल्ली कर दी, दिल्ली कर दी गई। कहाँ कर दी गई भी? दिल्ली से वापस, यानी कि दिल्ली से तो देवगिरी की थी और पैंतीस में कहा जाता है कि देवगिरी से दिल्ली वापस ट्रांसफर कर दिया, किसका? राजधानी का। इस प्रकार कहा जाता है कि ये जनता के सामने क्या होता है, एक बावड़े काम करता है। इसी के शासनकाल में, किसी के शासनकाल में प्यारे दोस्तों, इसी के शासनकाल में कहा जाता है मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में ही दक्षिण भारत में हरिहर बुक्का के द्वारा विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की जाती है। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की जाती है तेरह सौ छत्तीस ईस्वी। कब कर दी जाती है? तेरह सौ छत्तीस। ये विशेष हाँ भाई, स्वतंत्र राज्य की स्थापना कर दी जाती है के द्वारा विजयनगर साम्राज्य की। ठीक है, एमबीटी के काल में, एमबीटी एमबीटी के काल में हरिहर, ये दो भाई थे भाई, हरिहर हरिहर व बुक्का द्वारा हरिहर और बुका द्वारा 1336 में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की जाती है। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की गई। ठीक है, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना इस एमबीटी के शासनकाल में या मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में की जाती है। चलेगा, महाराष्ट्र में अलाउद्दीन बहमन शाह ने, अलाउद्दीन बहमन शाह ने तेरह सौ सैंतालीस में कहा जाता है बहमनी साम्राज्य की स्थापना भी की। कौन से साम्राज्य की स्थापना की थी? अलाउद्दीन बहमन शाह ने तेरह सौ या हसन गंगू भी देखने को मिलता है तेरह सौ सैंतालीस में, तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में इसी के शासनकाल में एमबीटी के काल में, एमबीटी के काल में महाराष्ट्र में हसन बहमन शाह के द्वारा, किसके द्वारा बहमनी साम्राज्य की स्थापना की जाती है प्यारे दोस्तों, के द्वारा अलाउद्दीन बहमन शाह ने, अलाउद्दीन अलाउद्दीन बहमन शाह ने बहमनी साम्राज्य की स्थापना की। साम्राज्य की स्थापना की। ठीक, कौन से साम्राज्य की स्थापना की? बहमनी साम्राज्य की स्थापना की। ठीक है, तो बहमनी साम्राज्य की स्थापना भी शासनकाल में होती है। ठीक है, के जो गुरु माने जाते हैं शेख अलाउद्दीन माने जाते हैं। इसके गुरु एमबीटी के गुरु, एमबीटी के गुरु मोहम्मद बिन तुगलक के गुरु जो माने जाते हैं शेख अलाउद्दीन माने जाते हैं। कौन माने जाते हैं भाई? शेख अलाउद्दीन के गुरु माने जाते हैं, याद रखिएगा। शेख अलाउद्दीन, शेख अलाउद्दीन इसके गुरु माने जाते हैं, किसके? मोहम्मद बिन तुगलक की। नेक्स्ट बात करते हैं कि मुल्तान में कहा जाता है शेख रुकनुद्दीन मोहम्मद बिन तुगलक ने बदायूं में मरीन और मुहलिज्म, दिल्ली के सेम निजामुद्दीन औलिया, मुल्तान में चलेगा आगे बात करते हैं प्यारे दोस्तों, क्या बातें कर रहे थे भाई। शेख निजामुद्दीन औलिया कहा जाता है कि इसके बहुत अच्छे टर्म्स थे इसके साथ, शेख निजामुद्दीन औलिया के साथ। और निजामुद्दीन औलिया ने इसी के पिता को श्राप देकर मार दिया था, या फिर कैसे भी मान लीजिए आप। ये ऐसा व्यक्तित्व का धनी था प्यारे दोस्तों, इसने जनता के लिए बहुत अच्छे अच्छे कार्य किए। अच्छे अच्छे क्या किए थे इसके दरबारी विद्वानों की बात करें, जियाउद्दीन बरनी, बरनी कहता है इसके द्वारा तोईख है फिरोज शाही, ये बुक लिखी गई थी बरनी के द्वारा। तोईख है फिरोज शाही बुक लिखी गई थी बरनी के द्वारा। और कहा जाता है कि इसी के शासनकाल में इब्न बतूता, इब्न बतूता जो मोरक्को का एक राजदूत था, तो वो भी इसी के शासनकाल में आता है। इब्न बतूता पहन के जूता भारत आया, ऐसा कुछ कहावतें हुआ करती थी भाई पहले। तो इब्न बतूता इसी के शासनकाल में भारत आता है, जिसकी रचना रेहला, कौन सी की रचना रेहला मानी जाती है। और रेहला में भी मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में जानकारियां मिलती है। चलिए आगे बात करते हैं कि इब्न बतूता को ये दिल्ली का काजी नियुक्त कर देता है। क्या नियुक्त कर देता है भाई? दिल्ली का काजी नियुक्त कर देता है। इब्न बतूता इसी के शासनकाल में भारत आता है। मोरक्को का जो यात्री था भाई, वो कहाँ का यात्री था? मोरक्को का यात्री था Ibn Battuta. Ibn Ibn Battuta Ibn Battuta Ibn Battuta और इब्न बतूता कहा जाता है एमबीटी के शासनकाल में, एमबीटी के शासन काल में भारत आया। ये मोरक्को का निवासी था, ये मोरक्को का निवासी था। कहाँ का निवासी था? की रचना, की रचना की बात करें प्यारे दोस्तों, की रचना रेहला, कौन सी? रेहला इसकी रचना थी। इब्न बतूता की जो रचना है वो कौन सी थी? रेहला। इब्न बतूता को एमबीटी ने, एमबीटी, एमबीटी ने इब्न बतूता को, इब्न बतूता को दिल्ली का क्या, दिल्ली का काजी नियुक्त किया, का काजी नियुक्त किया, नियुक्त किया। किसको बनाया भाई? इब्न बतूता को दिल्ली का काजी नियुक्त किया मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा, जो मोरक्को से आता है और कहा जाता है कि ये भी मुस्लिम व्यक्ति था। ठीक है, कहा जाता है कि।
इसी को किसी को प्यारे दोस्तों इब्न बतूता को यहाँ से चीन भी भेजा भेजा जाता है, चीन भेजा जाता है। ये कहा जाता है कि अफ्रीका मोरक्को का यात्री था, ये भारत आ जाता है लगभग तेरह सौ तैंतीस आता है। कब आता है ये? तेरह सौ तैंतीस में आता है। कब आता है भाई? तेरह सौ तैंतीस में। ये विशेष रूप से ध्यान रख लेना, तेरह सौ तैंतीस में भारत आया था ये। कब आया था ये? भारतीय तेरह सौ तैंतीस में। ये भारत तेरह सौ तैंतीस में आया, ठीक है, आया। और इसने इसको चीन भेजा था। किसने? यानी कि मोहम्मद बिन तुगलक ने इसको चीन भेजा था अपना राजदूत बनाकर। कब? तेरह सौ सैंतालीस में। कब प्यारे दोस्तों? तेरह सौ सैंतालीस में इसे अपना राजदूत बनाकर कहाँ, सॉरी तेरह सौ बयालीस, सॉरी तेरह सौ बयालीस में, तेरह सौ बयालीस में इब्न बतूता को, इब्न इब्न बतूता को एमबीटी ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने अपना राजदूत बनाकर, अपना राजदूत अपना राजदूत बनाकर चीन भेजा था, चीन भेजा, ठीक है। कहाँ भेजा था भाई? चीन भेजा था। किसके द्वारा भेजा गया था? ये मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा चीन भेजा गया था इब्न बतूता अपना राजदूत बनाकर। ये विशेष रूप से ध्यान रखना। चलिएगा, इसकी जो पुस्तक है प्यारे दोस्तों वो विशेष रूप से ध्यान रखनी है आपको। ये रेहला, क्या नाम है इसकी पुस्तक का? इसका ग्रंथ या पुस्तक जो है रेहला है। इसमें कहा जाता है मोहम्मद बिन तुगलक की शासन व्यवस्थाओं की जानकारी मिलती है। क्या मिलती है? मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल की जानकारी मिलती है। और इसी पुस्तक में कहा जाता है कि विदेशी व्यापारियों के आवागमन, आवागमन, डाक चौकियों की स्थापना, यानी कि डाक व्यवस्था की और गुप्तचर की व्यवस्था के बारे में भी लिखा हुआ है इसकी। चलिए इसी पुस्तक में, पुस्तक में क्या क्या लिखा हुआ है? रेहला की बात करें, रेहला, रेहला पुस्तक है ये, किसकी रचना है? ये रचना है भाई, की रचना है ये इब्न बतूता की, ठीक है। इसमें क्या क्या जानकारी है? इसमें डाक व्यवस्था की जानकारी दी गई, डाक व्यवस्था की जानकारी दी गई, शासन व्यवस्था की जानकारी दी गई, शासन व्यवस्था की जानकारी दी गई, किसकी दी गई? शासन व्यवस्था की जानकारी दी गई। एमबीटी, एमबीटी के प्रशासन की जानकारी मिलती है, प्रशासन की जानकारी मिलती है, प्रशासन की जानकारी मिलती है, ठीक है। यहाँ पर एमबीटी के प्रशासन की जानकारी मिलती है, एमबीटी के द्वारा क्या-क्या व्यवस्थाएं की गई उसके बारे में जानकारी मिलती है। यहाँ पर डाक चौकियों की स्थापना की गई, डाक चौकियों की स्थापना की गई, डाक चौकियों, चौकियों की स्थापना स्थापना की जानकारी इसी से मिलती है मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा या एमबीटी के द्वारा किसकी डाक चौकियों की स्थापना की थी। अर्थात एक गांव में या तीन चार गांव, एक गांव यहाँ, एक गांव यहाँ, एक गांव यहाँ, ये बीच में दो तीन चार गांव आते थे। इन डाक ये बड़े बड़े गांवों में क्या डाक चौकियां बना दी गई, एक यहाँ बना दी, एक यहाँ बना दी, एक यहाँ बना दी। पोस्टों के लिए क्या डाक चौकियां बना दी और इसकी पोस्ट यहाँ पर आ जाती थी, इसकी पोस्ट यहाँ पर। इस प्रकार से अलग अलग स्थानों पर क्या डाक चौकियों की स्थापना की गई। किसकी स्थापना की गई? डाक चौकियों की। इसकी चौकियों की स्थापना की गई जिसे डाक चौकी कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई? डाक चौकी कहा जाता है। ये सारी जानकारी हमें से मिलती है, रहला ग्रंथ से मिलती है, जो किसका है? इब्न बतूता का। चलेगा। इसके पश्चात प्यारे दोस्तों कहा जाता है कि इसके द्वारा, किसके द्वारा प्यारे साथियों, इसी के द्वारा कहा जाता है दोआब में, कहाँ पर? दोआब में। जब यहाँ पर कर, यहाँ पर क्या हो जाता है कि ये शासन संचालित करने के लिए मोहम्मद बिन तुगलक को पागल बादशाह इसे नहीं कहा जाता। जब भी ये काम करता, नए कार्य किया जाता, दोआब क्षेत्र में कर वृद्धि में, दोआब, दोआब क्षेत्र में कर वृद्धि, कर वृद्धि इसके द्वारा की गई, कर वृद्धि की गई। के पश्चात बात करें, ने सांकेतिक मुद्रा चलाए, सांकेतिक, सांकेतिक मुद्राओं का प्रचलन किया, मुद्राओं का प्रचलन, प्रचलन किया। किसके द्वारा किया गया? इसी के द्वारा किया। कहा जाता है जीतल और टंका ये वगैरह वगैरह इसी के द्वारा चलाई गई थी। सांकेतिक मुद्राओं का प्रचलन इसी के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा भाई? मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा। मोहम्मद बिन तुगलक की बात करें तो प्यारे दोस्तों दोआब क्षेत्र में कर वृद्धि, दोआब क्षेत्र मतलब होता है दो, जैसे ये नदी वाला क्षेत्र, दोआब का मतलब ये नदी के आसपास वाला क्षेत्र, ये पूरा क्षेत्र क्या कहलाएगा? नदी के आसपास वाला, जहां पर दो नदियां आकर मिलती है, इसके आसपास वाला क्षेत्र क्या कहलाता था? ये दोआब क्षेत्र कहलाता था। ये आसपास वाला क्षेत्र क्या, अर्थात यहाँ पर अच्छी फसलें हुआ करती थी। क्या अच्छी फसलें हुआ करती थी, और अच्छी फसलें होने के बाद कहा जाता है कि यहाँ पर अकाल पड़ जाता है। ठीक है, जिस समय इसने क्या किया, अर्थात इसने ये किया कि यहाँ पर आक्रमण करने की सोची, सॉरी आक्रमण किया, यहाँ पर कर वृद्धि करने की सोची, कर वृद्धि कर दी, कर वृद्धि कर दी, कर वृद्धि कर देने के पश्चात कहा जाता है यहाँ पर अकाल पड़ गया, पानी नहीं बरसा तो अब फसलें कैसे हुई, लोग कर कैसे दे, कहा जाता है प्यारे दोस्तों। तो ये योजना भी इसकी असफल रही और कहा जाता है कि इन योजना को असफल होने के पश्चात क्या कंडीशन होती है, इन योजनाओं के असफल होने के पश्चात ये कंडीशन होती है भाई कि इसके द्वारा, किसके द्वारा? अब यहाँ पर बहुत सारी व्यवस्था अलग से कर, अर्थात लोगों को, जनता को यहाँ पर भूखे मरने लगी तो जनता की लगभग तीन साल तक ये जनता के बीच में ही रहा था, एक डेढ़ साल तक या तीन साल तक जनता के बीच में ही रहा और वहां जाकर ये खाने पीने की व्यवस्था, इतना अच्छा शासक था भाई, नहरों की व्यवस्था की गई इसके द्वारा, सभी प्रकार की व्यवस्थाएं इसके द्वारा की गई। जब दोआब क्षेत्र में कहा जाता है कि इसके द्वारा उल्टा कर लोगों को दिया गया और इसी के द्वारा कहा जाता है कि यहाँ पर साम घर या नील घरों की, वो नील घरों की नील घर होते हैं जो कहा जाता है कि वहाँ पर नील घरों की सहायता से किसकी वो घर बना दिए गए और वहाँ पर इन्हीं के साथ ही इनकी टीम रहा करती थी और टीम वहाँ की व्यवस्था देखा करती थी एक एक क्षेत्र के, एक एक गाँवों की, और वहाँ पर किस व्यक्ति को क्या नहीं मिल रहा है ये सब चीज़ें वहाँ पर पहुँचाई गई अकाल राहत कार्य के द्वारा। इसके द्वारा प्यारे दोस्तों मोहम्मद बिन तुगलक के दौरान, और मोहम्मद बिन तुगलक के दौरान ये सारे कार्य किए जाते हैं। ठीक है, और बात करें यहाँ पर सांकेतिक मुद्रा चलाई गई, इसके द्वारा सांकेतिक मुद्रा जब चलाई गई, सांकेतिक मुद्रा का मतलब ये है, सांकेतिक मुद्रा अर्थात टकसाल, जब इसने सांकेतिक मुद्रा चलाई तो चांदी और तांबे की मुद्रा का मूल्य समान कर दिया। क्या कर दिया? चांदी और तांबे की मूल्य मुद्रा का मूल्य समान कर दिया। तो सभी लोगों ने क्या किया, चांदी की मुद्राओं को एकत्रित करना प्रारंभ कर दिया और तांबे की मुद्राओं को का प्रचलन हो गया। तो और वहां पर कहा जाता है कि अपने अपने घर में छापा खाना बन गया था और कहा जाता है कि वहां पर क्या अपने अपने घर में क्या बन गया था भाई, यहाँ पर सांकेतिक मुद्रा बनाने का केंद्र बन गया था। तो सभी के सामने जब एक बार कहा जाता है कि इससे कहा गया कि अब बाजारों में क्या है, चांदी की कमी आ गई और अंत में किसने, व्यापारियों ने तांबे की मुद्रा लेने से मना कर दिया। क्या? तांबे की मुद्रा लेने से मना कर दिया। अब कहा जाता है, अब कंडीशन ये है कि तो इसने राजा जी के बात पास बात पहुंची, इसने क्या कहा कि ये सारी सांकेतिक मुद्राएं कहाँ पर, मेरे खजाने में से इनको चांदी की मुद्राएं दे दो और ये सांकेतिक मुद्राएं यहाँ जमा कर दो। कहा जाता है कि निजामुद्दीन में वहाँ पर एक मुद्राओं का ढेर बन गया, तो इतना बड़ा ढेर बन गया था और कहा जाता है दिल्ली में, ठीक है, और इसका पूरा खजाना खाली हो गया था। और खाली हो जाने के कारण ये दोआब में अपने खजाने को भरने के लिए दोआब में कर वृद्धि करता है, लेकिन वो भी असफल होता है। इसी प्रकार से कहा जाता है कि ये कराची वाले क्षेत्र में या फिर उस वाले क्षेत्र में जहाँ पर बर्फ थी, उसमें चीन वाले के साथ तिब्बत वाले क्षेत्र में कहा जाता है आक्रमण करने की सोचता है और पहले ही लोग शासन क्या कर देता है, वेतन दे देता है। सैनिकों को लगभग तीन लगभग तीन तीस हजार सैनिकों को पहले ही वेतन दे देता है और पहले ही वेतन दे देने के पश्चात खा जाते हैं और वहाँ पर कुछ दस हजार सैनिकों को भेजा जाता है, तीन लाख सैनिकों को पहले ही वेतन दे देता है, वो खाकर भाग जाते हैं। और कहा जाता है कि जहाँ युद्ध करना था वहाँ पर प्लेग रोग भेज जाने के कारण कई सारे लगभग दस हजार की सेना को भेजता भी है, लेकिन वहाँ से शासक वहाँ से कुछ लोग वापस नहीं आते। ऐसे कार्य इसके द्वारा किए गए थे। इसके द्वारा नहर नहरों का निर्माण करवाया गया। किसका? नहरों का निर्माण किया गया, नहरों का निर्माण करवाया गया। किसका? नहरों का निर्माण करवाया गया, निर्माण करवाया गया। ठीक है, और भी कई सारे कार्य करवाए गए। इसने डाक व्यवस्था लागू की, वो सारी चीज़ें हम देख चुके हैं। और कहा जाता है कि इब्न बतूता ने, चलिएगा नेक्स्ट बात करें तो कहा जाता है प्यारे दोस्तों इसके बारे में गुप्तचर व्यवस्था भी अच्छी थी। क्या इसकी गुप्तचर व्यवस्था भी अच्छी थी? गुप्तचर विभाग की भी स्थापना की, विभाग की स्थापना स्थापना की। ठीक है, और देखने को मिलता है कि इसकी तेरह सौ इक्यावन में मृत्यु हो जाती। क्या हो जाती है? तेरह सौ इक्यावन में मृत्यु हो जाती है। और इतिहासकारों ने इसकी मृत्यु पर कहा था कि जनता को उससे और उसको जनता से मुक्ति मिली। जनता को उससे यानी कि राजा से, जनता को राजा से और राजा को जनता से मुक्ति मिली। कहा जाता है ये लेनपुल महोदय के द्वारा कहा गया था। लेनपुल महोदय ने क्या कहा था कि जनता को राजा से, राजा को जनता से मुक्ति मिली, क्योंकि इसको दुख भरे पत्र या धमकियां भरे पत्र लिखा करते थे। ठीक है, इसकी मृत्यु हो जाती है। ठीक है प्यारे दोस्तों, आज के लिए इतना ही काफी। नेक्स्ट मिलते हैं, नेक्स्ट नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।